गुरु के पास आए हो एक तत्व की बात समझने के लिए आना। गुरु के पास तुम्हें देने के लिए, बताने के लिए और कोई बात नहीं है। यहाँ शास्त्रों का भी बहुत ज्ञान नहीं है, कथा कीर्तन भी नहीं है। इधर सिर्फ एक बात है, to know thyself, who are you. Guru तुम्हें कभी ये नहीं कहता कि तुम मुझे देखो मैं क्या हूँ, ये नहीं कहता मेरी आरती पूजा करो, ये नहीं कहता मैं भगवान हूँ, पर वो तुम्हें ही तिलक करता है कि अपना रूप पहचान रे मन, दर्शन यही भगवान। हरि दर्शन की आरसी सतगुरां की देह, लखना चाही अलख को उसे ही में लख ले। गुरु के पास आओ अपने आप को जानने के लिए। गुरु के पास बाहरी चीज़ कोई भी नहीं है, वो तुम्हें सिर्फ एक ही आशीर्वाद देता है, जा अपने मूल को पहचान, जहाँ से तेरी उत्पत्ति है, जिस अंशी का तू अंश है, तू अपना मूल पहचान। जब तक अपने को नहीं जाना तब तक सत्संग आना व्यर्थ है। सत्संग कोई एंटरटेनमेंट की चीज़ नहीं है। सत्संग समय पास करने के लिए नहीं आया जाता है, पर सत्संग में रोज़ बैठ के अपने स्वरूप का दृढ़ संकल्प और दृढ़ निष्ठा करने की होती है। अपने ही शरीर से हमको ऊपर उठना है, किसी और की देह में मन रख के क्या करेंगे। सब बातों से मन हटा के आप अपने में मन रखें। जो अपने को जानता है वो सबसे बड़ा पुण्य करता है, और जो स्वयं को नहीं जानता है वो सबसे ज़्यादा पाप करता है। बोला मैं ब्रह्म हूँ, मैं ब्रह्म हूँ, सबसे बड़ा ये जाप है। सब जाप इसके पुत्र हैं, सब जापों का ये बाप है। मैं देह हूँ, मैं देह हूँ, सबसे बड़ा ये पाप है। सब पाप इसके पुत्र हैं, सब पापों का ये बाप है। आपको दुख के समय, परिस्थिति के समय हमारा प्रसाद नहीं बचाएगा, हमारा आशीर्वाद नहीं बचाएगा, हमारी सूट साड़ी शॉल दी हुई नहीं बचाएगी, पर हर परिस्थिति में आपका निश्चय आपका कल्याण करेगा।
जब किसी को अपना निश्चय याद है, हर दुख से उपराम हो सकता है, हर परिस्थिति छोटी हो सकती है, पर जब किसी के पास अपना निश्चय नहीं है तो उसको छोटी से छोटी बात भी अशांत कर सकती है। आप सोचते हो संत आशीर्वाद देंगे, जा सुखी हो जा, तेरे पास दुख ना आए, तेरे पास हालत ना आए, ऐसा कभी नहीं हो सकता। शरीर की प्रारब्ध सबकी बनी हुई है और जो जो कर्मों के हिसाब किताब हैं वो सबके सामने आएंगे। हमारे आशीर्वाद से कुछ मिलेगा नहीं, आपकी प्रारब्ध है मिला तो, या मत्था टेकने मत आना, आपके आशीर्वाद से काम हो गया, होना होगा इसलिए हो गया। ना खुद भ्रमित हो, ना हमें इन भ्रमों में डालो, ये सब अज्ञान की बातें हैं। ना हमारे आशीर्वाद से कोई परिस्थिति टल जाएगी। जो आपकी कर्म कहानी है, जो शरीर का हिसाब है, वो इसके सामने आएगा। लेकिन दोनों हालतों पे अगर आप सवार होना चाहते हो, दोनों परिस्थितियों से अगर आप उपराम होना चाहते हो, तो हे अर्जुन मेरा ये तत्व ज्ञान ले। ये ज्ञान तुम्हें सम अवस्था में रहना सिखाता है, ये ज्ञान तुम्हें मध्यम मार्ग में चलना सिखाता है, ये ज्ञान तुम्हें आत्मनिष्ठा द्वारा अंदर का आनंद देता है। बाहर की कोई बात यहाँ पर नहीं है, यहाँ पर सारी बात भीतर की है। गुरु आपको अंतर्मुख बनाता है। आप सोचते हो गुरु आशीर्वाद देगा, मुझे दुख नहीं लगेगा। एक कॉमन सेंस की बात है, बाहर बारिश पड़ रही है, आप छाता या रेनकोट लेके जाओगे तो बारिश का असर नहीं होगा। क्या हमारे आशीर्वाद से आप गीले नहीं होंगे? हम कह दें जाओ तुम्हारे ऊपर आशीर्वाद है, तो क्या तुम गीले नहीं होंगे? उपाय करना पड़ेगा, छाता लेके जाओ, रेनकोट पहन के जाओ, आपको बारिश असर ना करे। यहाँ भी जब आप आते हो, गुरु का आशीर्वाद क्या है? गुरु कहता है अहम ब्रह्मास्मि तत्वमसि, मैं ब्रह्म स्वरूप हूं, तू भी वही है। और तत्वमसि का अगर विच्छेद करें, हमारे शास्त्रों का महावाक्य है तत्वमसि, तत्व त्वंग असि, तत् माना तत्व, त्वंग माना जीव। तो जो तत्व और जीव है वो एक ही है। ये है गुरु का आशीर्वाद कि वो आपको याद दिलाता है ईश्वर अंश जीव अविनाशी।
तू अविनाशी स्वरूप है क्योंकि तू देह नहीं है, तू ईश्वर का ही रूप है, ईश्वर का ही अंश है। अब आप जब तक अपने निश्चय में नहीं आए तब तक आपको जीना मरना, दुख सुख, लाभ हानि, यश अपयश सब कुछ असर करेगा, क्योंकि ये माया जीव की फैलाई हुई है। जीव भाव है तो सारी माया है, जीव को माया व्यापेगी। ब्रह्म माया रहत है, जीव को हम माया रहत नहीं कह सकते हैं। ब्रह्म माया रहत है, ब्रह्म के पास माया की पहुंच नहीं है। जीव के चौगिर्द तो माया होगी ही होगी, और वो अपनी माया में ही भूला हुआ भटका हुआ रहेगा। ये जीव की बात है। अब आप जीव भाव छोड़ते नहीं और आप माया से उपराम होना चाहते हो। ये माया ही तो है। माया पैसे को नहीं कहते, बाल बच्चों को नहीं कहते। ये जो आपके मन में प्रभाव होता है, कभी दुख फील होता है, कभी सुख फील होता है, कभी आपका मन प्रसन्न होता है, कभी निराश होता है। ये जो द्वंद्व जोड़ों का खेल है, माया असल में ये है जीव की। जो जीव को व्याप रही है माया, वो ये वाली माया है, क्योंकि वो जगत में सतबुद्धि रखता है और सतबुद्धि रखने के कारण हलचल में आता है। अब अगर आप मानते हो मैं माँ हूं तो बेटा बीमार होगा, हम आपको रोने से नहीं बचा सकते, क्योंकि आप माँ बने बैठे हो। अगर ये माँ जीते जी मर जाए गुरु के वचन पर और सोचे मैं ब्रह्म स्वरूप हूं, सोचे ये बच्चा भगवान का है, कोई भी ऐसा विचार करे तो उसके दुख से छुटकारा हो सकता है। अपना ज्ञान का विश्लेषण, अपना आत्म निश्चय हर एक को तारेगा। इधर आके बाहर से आशा छोड़ देना, गुरु मेरे को तारेगा। सतगुरु मुक्ति युक्ति का दाता। गुरु मुक्ति की युक्ति देते हैं, गुरु के हाथ में नहीं है मुक्त करना। अगर ऐसा होता तो बहुत आसान खेल था। रोज लोग गुरुद्वारे में मत्था टेकने जाते हैं, हजारों लोग जाते हैं, कड़ा प्रसाद भी खाए आते हैं, क्योंकि ग्रंथ साहब शुरू हुआ एक ओंकार सतगुरु प्रसाद। वो प्रसाद तो समझ में आ गया, कौन सा प्रसाद ये समझ नहीं आया। एक ओंकार भूल गए, सतगुरु प्रसाद याद रह गया, प्रसाद ने फसाद खड़ा कर दिया। मैं इक्यावन रुपए का, मैं एक सौ एक का, मैं पाँच सौ एक का, मैं ग्यारह सौ का, प्रसाद की बोलियां बढ़ गईं। रोज प्रसाद खाने की रीत बन गई। एक ओंकार भूल गया।
सतगुरु प्रसाद क्या है? एक ओंकार, एक ही परमात्मा ने ये सब आकार धारण किए, ये सतगुरु प्रसाद है। जो तत्व दृष्टि मिलती है, तत्व का निश्चय मिलता है, सतगुरु प्रसाद ये होता है। लिखा है ग्रंथ साहब में ही लिखा, थाल विच तिन वस्तु पड़ी, सत संतोख विचार, जेको भुंचे जेको खाए, तिसका होए उद्धार। अब उन्होंने सत संतोष विचार कहा, तुमने आटा घी चीनी मिला लिया, जेको भुंचे जेको खाए, भून भून के खा रहे हैं। गुरु नानक जी कहते हैं हलवा खाओ, नहीं, थाल कहा शरीर को, थाल शरीर रूपी थाल में, थाल विच तिन वस्तु पड़ी, सत संतोख विचार, सत्य संतोष और आत्म विचार। जितना इसको घोट घोट के पियोगे, सत्य में रहोगे, संतोषी होके रहोगे, विचारशील यानी मननशील बनोगे, तिसका होए उद्धार। ज्ञान की लक्षणा बताई गई, लेकिन सब लोगों ने उठा ली बाहर की बात और सोचा प्रसाद खाने से कल्याण हो जाएगा। प्रसाद खाने से कल्याण किसी का भी नहीं होता है। दादाजी ने क्यों सबको रोका? हमारे पास हाथ नहीं जोड़ना, हमारे पास पैर नहीं छूना, क्योंकि भ्रम आ जाता है, शायद छूने से ज्ञान लग जाएगा। भाई हम संतों के पैर छुएंगे, पैरों में ज्ञान थोड़ी है, पैरों में तो मट्टी लगी पड़ी है। ज्ञान गंगा तो उनके मुख से बह रही है, इसमें स्नान करो, उनके वचन की पालना करो। आज अपने ही घर में आप देखो, आपके बच्चे हैं, बहू है समझो घर में, पैर तो रोज सुबह उठ के छू ले और कहना एक ना माने, आप कितने खुश होएंगे उससे। आप बोलोगे बेटा पैर भले मत छुआ कर, बात मान लिया कर, जो कहती हूं वो कर लिया कर। गुरु भी क्या कहता है, पैर मत छुओ, हाथ मत जोड़ो, वचन की पैरवी करो। भक्त माना, शिष्य माना, शरणागत माना, जो वचन की पैरवी करे, जो गुरु का वचन हृदय बसावे। महिमा उस भक्त की है जो गुरु के इस तत्व ज्ञान को अपने जीवन में धारण करता है। सालों से हम बैठे रहते हैं, आत्मा के ज्ञान की बात नहीं करते, आत्मनिष्ठा की बात नहीं करते, बाहरी बातें करते हैं। बाहरी आधार सब मिथ्या है। अब अगर तुमने अपने घर के लोगों के शरीर का आधार छोड़ा, यहां पर किसी के शरीर का आधार लेके क्या मिल जाएगा? अगर बाहर तुमने रस छोड़े, यहां किसी से रस क्यों ले रहे हो? क्या तुम ज्ञान सुन के सेल्फ सेंटर्ड हुए?
क्या ज्ञान सुन के तुम्हें अपने स्वरूप की स्मृति हुई? पुनः स्मृति होनी चाहिए और उस स्मृति से हर्ष उत्पन्न होना चाहिए, वो आनंद बनेगा आगे जाके। जब बार-बार गुरु आपके स्वरूप की बात करता है, बार-बार गुरु आपको अपना रूप याद दिलाता है, तो ये जो पुनः पुनः स्मृति होती है अंदर, ये हर्ष पैदा करती है, आनंद पैदा करती है। देखो, जब जब गुरु बात करता है, you are that, you are that, रोज हमारे स्वरूप की बात एक अलग तरह से बताई जाती है। और जब गुरु बताता है, अंदर हर्ष पैदा होता है ना, ऐसे लगता है अंदर एक कोई अच्छी सी फीलिंग आ रही है, बड़ा मस्त कर रही है, आनंद दे रही है, हर्ष उत्पन्न होता है। वो आपके स्वरूप के आनंद की झलक है। जब बार-बार मैं अपने स्वरूप की स्मृति करता हूं तो मुझे आनंद होता है। गुरु का यही उद्देश्य है। वो आपको अपनी सेवा में, अपनी बातों में कभी नहीं उलझा के रखता, ना बाहर की गिफ्ट देता है ना लेता है। वो आपको बार-बार एक बात बताता है, मेरे वचनों का प्रसाद लेके जाओ, जीवन में तेरे पास कभी कष्ट नहीं आएगा, दुख नहीं आएगा। कोई लहर आ भी गई, तुम अपने स्वरूप की स्मृति करना, फिर तुम आनंद में आ जाओगे। अब ये आत्म अभ्यास अगर किया हुआ है, ये हर परिस्थिति में आपका रक्षक है। अब समझो आपका शरीर आईसीयू में है, हम तो नहीं आ सकते ना वहां पर। आप बोलो गुरु तुम उसी वक्त आना, कैसे आएंगे? नहीं पहुंच सकते वहां पर। वहां पर आईसीयू में आपको कैसेट भी नहीं चलाने देंगे कि आप बोलो चलो मैं वाणी लगा के सुनूंगा। कौन है वहां पर? आपका अपना निश्चय आपके साथ है। आपके घर में कोई दुख सुख हो गया, जीना मरना हो गया, अब क्या लोगों के सामने क्या करोगे? बोलोगे उनको मैं सत्संग जा रहा हूं, फेस तो आप ही को करना होगा। हम भी आ जाएं, कितनी देर बैठ जाएंगे, आपको फेस करना है। कैसे फेस करोगे? अपने निश्चय से फेस करोगे हर चीज को, अपने ज्ञान से फेस करोगे हर चीज को। गुरु नहीं कहता तुम बैठ के मेरा आधार लो, मेरे लिए रुआसे हो जाओ, मेरे लिए उलझो। कहता है जहां बैठे हो अपने आनंद में रहो, तेरा आनंद तेरे साथ है। गुरु ने तुम्हें आत्मानंद दे दिया है, अपने साथ रखो उसको, हर समय अपनी निष्ठा में रहो।
किसी भी नाम रूप का आसरा क्यों लेना है? चाहे किसी से ज्ञान सुनते हो, वहां भी ये आसरा नहीं होना चाहिए। अपने निश्चय में रहो। यू आर दैट. guru ने जैसे अगले को निश्चय में खड़ा किया, तुम्हें भी खड़ा कर रहा है। सब अपने अपने ज्ञान को पक्का करो, बाहरी कोई बात का अर्थ ही नहीं है। हर एक के पास अपना निश्चय का टिकट होना चाहिए। जैसे तुम ट्रेन में चढ़ते हैं, टीसी आ जाता है, टिकट चेक करता है। अब टिकट में देखा जाता है, भाई फर्स्ट क्लास वाली टिकट वाला ही फर्स्ट क्लास में होवे, सेकंड वाला ना बैठा हो, नॉर्मल स्लीपर कोच वाला ना बैठा हो। जैसा जैसा टिकट होता है वैसा वैसा कोच मिलता है आपको। यहां पर भी देखना, मुक्ति का टिकट, स्वर्ग का टिकट या नर्क का टिकट, कौन सा टिकट लेके बैठे हैं? जो अन्नमय कोश में गिरे मरे पड़े हैं, नर्क का टिकट लेके बैठे हैं। सत्कर्मी सारे स्वर्ग का टिकट लिए बैठे हैं। मुक्ति का टिकट किसके पास है? जिसको आत्मनिष्ठा है, जिसको आत्मनिश्चय है, जो अपने स्वरूप में जागृत है, उसके पास मुक्ति का टिकट है। पहचान है ये, वो अंदर अपने निश्चय में कूटस्थ है, बाहरी जगत को मिथ्या जानता है। परिस्थितियां आती हैं जाती हैं, कोई बड़ी बात नहीं है। अपना एक आदर्श है उसका। ज्ञानी के सामने भी हालतें हैं, ज्ञानी के सामने भी जगत है, लेकिन उन हालतों से निकल के वो एक आदर्श प्रस्तुत करता है कि देखो मेरे सामने भी हालत आई, पर मैं कैसे अपने ज्ञान में कूटस्थ हूं। तुम भी निश्चय करो, तुम भी कूटस्थ हो जाएंगे। तुम निश्चय नहीं करेंगे, सारा समय जीव भाव में रहेंगे, संसार को सच मानेंगे, संसार की खेचल में रहेंगे, एक घंटा टाइम पास करने सत्संग में आ जाएंगे, तो कारण आने पर ज्ञानी चाहे अज्ञानी सबकी औकात सामने आ जाती है। सब पहचाने जाते हैं, अपनी रहनी से ही तो पहचाने जाते हैं। जैसे एक अमीर आदमी है, उसका पहनना ओढ़ना, गाड़ी, ज्वेलरी बता देती है, घड़ी, जूता ब्रांडेड, पता चल जाता है भाई ये आदमी बहुत अमीर है। ज्ञानी की पहचान कैसे होती है? उसका आचरण उसकी पहचान है, उसकी वाणी उसकी पहचान है। समय पर हालत आने पर जो उसके द्वारा होता है वो उसकी पहचान है।
अब दुख में सुख में सम रहता है, ये उसके निश्चय की पहचान है। जीव, जीवन मरण खेल जानता है, ये उसके निश्चय की पहचान है। बहुत कारण सामने आ जाए लोभ का, लालच का, पर वो संतोष में रहता है, ये उसके ज्ञान की पहचान है। ममत्व बुद्धि वाले, ममता वाले, मेरे वाले इर्द गिर्द हैं, पर उसको किसी की ममता नहीं व्यापती है, उसका मोह नहीं व्यापता है, ये उसके ज्ञान की पहचान है। हर एक अपने को पहचान सकता है। कई बार होता है हम बाहर से बैलेंस बना लेते हैं, पर अंदर मन का इम्बैलेंस भी तो पता चलता है। तो हर एक अपने को जांच भी सकता है और अपने को परख भी सकता है कहां पर खड़े हैं, क्योंकि आना जाना तो सब कर लेते हैं। मेन बात है जागृत कौन हुआ, गुरु के ज्ञान से जागृति किसको आई। अब कहने को हम कहेंगे सब विश्व मटिया मेट कर जो आप भी है मिट गया। एक बार नहीं, हजारों बार सत्संग में यह वचन सुना हुआ है। सब विश्व मटिया मेट कर जो आप भी है मिट गया। या कई बार बात चलती है, प्याले सभी तोड़कर मैं खाने फोड़कर, अपने में जा घुसा है वो दुनिया को छोड़कर। लेकिन अपने से पूछना, क्या ऐसी स्थिति महसूस होती है? देह वासना, लोक वासना, शास्त्र वासना बहुतों की चली गई, बड़ी बात नहीं। शास्त्र पढ़ना भी एक बोरिंग काम था, भ्रम मिटा दिए गुरु ने, संशय मिटा दिए, शास्त्र वासना बहुतों से छूट गई। लेकिन ये जो देह वासना और लोक वासना है, इस पर जीत हुई, अपने मन पर जीत हुई, इंद्रियों पर जीत हुई, स्वधर्म पालन करना शुरू किया, या अभी परधर्म में बैठे हैं। परधर्म माना देह का धर्म, इंद्रियों का धर्म, इसमें बैठे हैं या स्वधर्म पालन करते हैं। मुझ आत्मा का धर्म क्या? अशोक रहना। कैसी भी हालत में शोक को तो प्राप्त नहीं होते हैं। कैसी भी हालत में अंदर से महसूस होता है मेरा आनंद ज्यों का त्यों बना हुआ है, भाई दुख सुख व्यापे नहीं, लोभ मोह अभिमान, का नानक सुन रे मना सो मूरत भगवान। दुख सुख परसे नहीं, दुख सुख किसको परसता है? जीव को। जो ब्रह्म निश्चय में है क्या उसको दुख सुख परसेगा? उसको कोई हालत परसेगी? नहीं परसेगी। जब उसको कुछ लगेगा नहीं तो सोचेगा भी नहीं। अब आपको कोई एक शब्द कह दे, मैं कहाँ गलत था, मेरी क्या गलती थी, आपका दिमाग ऐसे दौड़ने लगेगा। लगा क्यों? दुख सुख परसे नहीं, लोभ मोह अभिमान। कह नानक सुन रे मना सो मूरत भगवान। तुम कैसी मूरत हो भगवान की, तुम्हें सब कुछ व्यापता क्यों रहता है? जगत ही नहीं व्यापना चाहिए, शब्द ही नहीं व्यापना चाहिए, परिस्थिति नहीं व्यापनी चाहिए। हर समय तुम अपने निष्ठा में रहो, ओम में रहो, जागृति में रहो, पूर्ण पुरुष होकर के रहो। ये जीव भाव में अपूर्णता है सारी। पूर्ण पुरुष होकर के रहो, निश्चय में रहो, जन्म मरण से उपराम होके रहो। तुम्हें जब तक अपना जन्म मरण व्यापेगा, जीव बने रहोगे, सबका व्यापेगा। रोज आ जाओगे मुंह उठा के, आज ये चला गया, आज वो चला गया, तो जाएंगे भाई, ऐसा होता है। कौन बड़ी बात है? गुरु ने बोला ना भाई तुम सुखी रहोगे। शिष्य को लगा शायद कोई हालत ही नहीं आएगी, रोज आ जाए। गुरुजी आज माँ मर गई, गुरुजी भाई मर गया, गुरुजी पत्नी चली गई, भैया बेटी भाग गई, पैसा कम हो गया। गुरु ने एक दिन चांटा दे मारा कस के, बोला गुरुजी मैं तो अपनी व्यथा सुनाता हूं, मारते क्यों? बोला तू सारी दुनिया में वास्ता रख के बैठा है, तेरे को कौन सुखी करे? तुझ आत्मा को सदा आनंद है, मेरी बात तो समझ। सारी दुनिया से वास्ता रख के बैठा है, फिर कहता है गुरुजी सुखी करो। अब तुझ एक को सुखी करने के लिए सारी दुनिया ठीक करूं क्या? तुझे बता रहा हूं तेरा आनंद तेरे पास है, बस बात खत्म हो गई। तू है ही आनंद स्वरूप। अब तुम अगर एक एक से वास्ता ना रखो तो दुख है तुम्हारे पास। अपना दुख तो रेयर कभी आता है। सारी प्रॉब्लम कहाँ है? दूसरे में मन है। सारा दिन दूसरों में मन रखा हुआ है तुमने। ये ऐसा चले तो सुखी हूं, ये ऐसा करे तो सुखी हूं, ये ऐसे करता है तो परेशान हो जाता हूं। तुम्हारे दुख का कारण कहाँ है? सारी दुनिया से कंसर्न रखना तुम्हारे दुख का कारण है। अब इसको गुरु क्या करे? उनके साथ ही तुम्हारे सुख, उनके साथ ही तुम्हारे दुख।
वो खुश होएंगे तुम खुश हो जाएंगे, वो रोएंगे तुम रोने लगेंगे। उनको कुछ मिलेगा तो तुम खुश हो जाएंगे, उनसे कुछ छिन जाएगा तो तुम रोने लगेंगे। तो तुम तो खुद ही खिलौना बने हुए हो ना। तुम वास्ता क्यों रख के बैठा है कहीं भी? अपने में आ जाओ, बात ही खत्म। पहले दिन तुम आए थे, गुरु ने तुमको बोला था सब पे सफेद चादर डाला जाके, बोला था नहीं बोला था? सारे संकल्प ले करके यहां पर आना। फिर यहां आए तुम्हें बोला अपनी मैं का संकल्प भी ले कर दे, तू है तो दुनिया है, नहीं तो दुनिया भी नहीं है। तुमने एक भी वचन की पालना की गुरु के? जो समझने आए वो समझते नहीं। फिर गुरु को ऐसी वाणी तभी बोलनी पड़ती है, अभी जितना जोश किया भगवान ने। क्यों बोलनी पड़ती है गुरु को ऐसी वाणी? क्योंकि तुम समय खराब करते हैं। सब बैठ के हुल्लड़बाजी में लग जाते हैं, ज्ञान की निष्ठा भूल जाती है, टके टके की बातें करते हैं, फ्रेंडशिप हो जाती है, हंसना बोलना खाना पीना। क्यों भाई? गुरु ने तो मना किया था किसी को टच भी नहीं करना, पास होके भी नहीं बैठना। इन्होंने तो अब बोली तुमको सोशल डिस्टेंसिंग। सत्संग में तो कब की चल रही है सोशल डिस्टेंसिंग। अंदर से भी परे रहो, सबसे बाहर से भी परे रहो। कोई और तेरे नजदीक हो जाएगा, भगवान तेरे दूर हो जाएगा। सच्चाई है ये। और किसी में मन रखोगे गुरु से दूरी बन जाएगी। अब क्यों घाटे का सौदा करते हो? क्यों तुम्हारा मन मूल ज्ञान में नहीं है? कोई किसी को पकड़ता है, कोई किसी को पकड़ता है, तत्व ज्ञान को फिर भी नहीं पकड़ रहे हो। अगर कोई सत्संग भी सुना रहा है किसी शहर में तो उसको पकड़ना नहीं है, तो खाली एक टेप रिकॉर्डर रख दिया है बजाने के लिए। पकड़ना तुम्हें गुरु की बात को है, ज्ञान को पकड़ना। नाम रूप सब नाश है, ब्रह्म का प्रकाश है। तुम ब्रह्म का प्रकाश फैलने नहीं देते हो अंदर, अंधेरों में जीना चाहते हो, मजा आता है। मन को आधार चाहिए कोई ना कोई, कहीं से भी पकड़ लेता है। लेकिन गुरु तुमको कह रहा है कि तू अपने को जान, रोज ये जल अपने को चढ़ाओ। तुमने कभी देखा? तुम्हें कहते हैं बिना नहाए मंदिर मत जाओ। और नहाने में क्या करना होता है? लोटा पानी का कहां डालना होता है? अपने सिर पे। कि पहले अपने सिर पे दस लोटे डालो तो एक लोटा शिव जी के डालना।
बचपन से सिखा दिया है तुम्हें। मना करते हैं ना, बिना नहाए मंदिर नहीं जाओ, तो नहा के क्या होगा? कोई पाप किया हमने रात को? छोटे बच्चे ने क्या पाप किया, क्यों ना जाए मंदिर बिना नहाए? नहीं नहीं बेटे, नहा के जाना। कि दस लोटे पहले अपने को चढ़ाना, फिर एक लोटा शिव जी को चढ़ा लेना। तुम समझे ही नहीं, पहला भगवान तू ही है, समझे ही नहीं तुम आज तक। नानक जी का एक रूप नहीं रखा गुरुद्वारे में, है फोटो है नानक जी की, ग्रंथ साहब पड़ा है, फोटो क्यों नहीं है? उन्होंने कहा वाणी गुरु, गुरु है वाणी, विच वाणी अमृत सारे। वाणी गुरु कहे सेवक जन माने, प्रत्यक्ष गुरु निस्तारे। आखिर में दसवीं पातशाही में कहना पड़ा, ग्रंथ गुरु जी मनिए, ग्रंथ को गुरु मानो, शरीरों को गुरु मत मानो, वाणी को गुरु मानो। ये वाणी प्रकाशित करेगी, वाणी तुम्हें मार्ग देगी, वाणी तुम्हें जागृत करेगी। कहना पड़ा ना, क्योंकि किसी भी महापुरुष का ये उद्देश्य नहीं होता है कि वो तुमसे अपनी पूजा कराए। उनका एक ही उद्देश्य है, अपना मूल पछाण समझ मन, दर्शन यही भगवान। मन तू ज्योत स्वरूप है, अपना मूल पछाण, हर जी तेरे नाल है, गुरुमती रंग मान। एक ही उद्देश्य है, तुम्हें तुमको जनवाना, गुरु को अपने को नहीं जनवाना, तुम्हें तुम्हें तुम्ही को जनवाना है। You are that. संत मंत्र देते हैं, ओम सोअम, क्या मतलब है? ओम वो मैं हूं, और आप फिर बहिर्मुख हो जाते हैं। गुरु तो भगवान हो जाता है और खुद आप वहीं कलर कुटिया खड़े रह जाते हो, क्या फायदा हुआ? गुरु भगवान तब है जब आपको आपके भगवान पने में खड़ा कर दे, वरना गुरु को भी भगवान कहलाने का अधिकार नहीं है। गुरु काहे का भगवान है? तुम वही के वही जीव रह गए, गुरु काहे का भगवान है भाई? क्यों भगवान बोल रहे हो गुरु को? पहले तुम भगवान हुए, गुरु ने तुम्हें जगाया, तिलक तुम्हें लगाया, गुरु ने तुम्हें निश्चय कराया। बात तो ये, गुरु के आगे आके आप अगर झुके शरीर रूप से तो आप अद्वैत में कैसे आओगे? भीतर से झुकना है, वो भी वचन को झुकना है। शरीर किसी का भगवान नहीं है, शरीर को पूजने की जरूरत भी नहीं है। ये आकार सब मिटने वाले हैं। पंच तत्व को तन रच्यो, जान्यो चतुर सुजान, जैते उपजय नानका लीनताय में मान। शरीर तो अवतारों के भी गए, शरीर थोड़ी भगवान होता है। तभी लिखा ग्रंथ साहब में, हमको जे परमेश उचरही, से जन नरक जूण में परही। हमको मना हमारे शरीर को अगर परमेश्वर बोलोगे तो तुम नरक में पड़ोगे सीधे जाके। गुरु का शरीर भगवान नहीं होता है। तत्व को जानो और तत्व तो फिर वो तू भी है। बात खत्म हो गई। दादाजी को किसी ने बोला आप गाली देते हैं, बोला मैं दूजा ही नहीं देखता, गाली भी मैंने अपने को दी। तुम भी तो अपने को कभी कभी कहते हो मैं भी पागल हूं एक नंबर की, कहते हो ना। तो दादा ने बोला मैं गाली भी अपना आप देख के बोलता हूं, अपने को ही दी वो भी। इतनी ऊंचाई पे खड़े हैं, इतने निश्चय में खड़े हैं, नीची बात ही नहीं करते। तुम्हारे पास पूरा समय ये मैं जीवित है, अहंकार जीवित है, होनापना जीवित है, इसको हटाओ, सत्य को जानो जो जानने आए हो। बाहरी कोई भी चीज का आसरा मत रखना, गलत हो जाएगा। तुम सोचो बाहर से मैं गुरु का फोटो रख लूं, रख लो, वो भी नहीं कल्याण करेगी। प्रश्न करोगे जवाब दे देगी, उदास हो दिल बहला देगी फोटो, फोटो भी कुछ नहीं करेगी। जो हृदय में बसाया है भगवान को, वो हरदम तेरे साथ है, हरदम उसको प्रेम करो। ये जब सड़ते हो, कुड़ते हो, हलचल में आते हो, अंदर बैठे भगवान को नहीं सता रहे हो, किसको सता रहे हो? और जब प्रसन्न रहते हो, आनंद में रहते हो, मस्ती में रहते हो, गुम रहते हो, किसको खुश कर रहे हो? भीतर भगवान को ही खुश कर रहे हो। तुम्हें पता ही नहीं भगवान किस चीज से खुश होएगा। तुम बाहर से ले आओ मिठाई का डिब्बा, भगवान खुश हो जाएगा। बाहर से ले आओ सूट और साड़ी, भगवान खुश हो जाएगा। बाहर से हार फूल ले आओ, भगवान खुश हो जाएगा। भगवान बाहर ही नहीं, खुश कहां से होगा? तेरे अंदर वाला कब खुश होता है?
जब तुम ज्ञान के निश्चय में होते हो। यही तरीका है भगवान को खुश करने का, सबसे अच्छा तरीका है। भगवान तुझे कैसे रिझाऊं मैं, सुना होगा भजन बचपन से। कोई वस्तु नहीं मिलती सेवा में लाऊं मैं, क्यों गाय वो लेके आता हूं दूध तो बछड़ा जूठा कर गया, फूल लेके आता हूं तो भंवरा जूठा कर गया। सुनते थे ना भजन। तो फिर कैसे रिझाऊं भगवान? सिर्फ मेरे भाव पवित्र हैं, दुनिया की हर चीज झूठी है। सिर्फ भाव पवित्र हैं, और वो भी भाव जिनमें फिर नेगेटिविटी ना हो, कोई कमजोरी की बात ना हो। महापवित्र तुम्हारा भाव है, उससे रिझाओ ना भगवान को। महापवित्र तुम्हारा निश्चय, महापवित्र तुम्हारी भक्ति, क्योंकि ये सब तुम्हारे हृदय से उठ रहे हैं, झूठे नहीं हैं, और किसी के लिए उठते ही नहीं ना। देखो ये भाव भगवान के लिए उठते हैं खाली, और किसी के लिए उठे नहीं। अब जो प्रेम आज उमड़ता है ईश्वर के लिए, वो प्रेम कभी बेटे के लिए, पति के लिए तो उमड़ा नहीं। पवित्र हो गया ना इसका मतलब। जो ये हमारे हृदय के भाव हैं, इनको कोई झूठा कर पाया नहीं, कर पाएगा नहीं। उनको ये भाव समझने ही नहीं आते, झूठे कहां से करेंगे। सबसे पवित्र है। तो अपने को आनंद में रख के तुम हर समय भगवान को प्रसन्न रख सकते हो। अपने को आनंद में रखो भाई, कोई भी बात मेरी शांति नहीं फिटा सकती, मन का कोई ख्याल मेरे आनंद को गुम नहीं कर सकता। अपने निश्चय में रह के तुम भगवान को सबसे ज्यादा रिझा सकते हो, क्यों तेरे ही भीतर बैठा है। जिस दिन ये प्रसन्न है, समझ लेना तेरे से भगवान प्रसन्न है, आनंद। और जिस दिन अपने अंदर मायूसी हो, उदासी हो, बाहर से घंटी बजा लो, आरती उतार लो, क्या हो जाएगा? कुछ भी नहीं होने का, कुछ भी नहीं होने का। सबसे पहला काम यही है कि आप अपने को आनंद में रखिए, हर वक्त बैलेंस्ड रहो, काम के अधीन, क्रोध के अधीन, अहंकार के अधीन अगर नहीं हो, द्वैत बुद्धि नहीं है, दूजा नहीं देखते हो, किसी से विक्षेपता में नहीं आते हो, किसी से वैर विरोध नफरत नहीं करते हो, रिझा लिया तुमने भगवान को, क्योंकि तेरा मन खुश रहेगा। इन चीजों के अधीन अपना ही मन परेशान होता है ना। अभी दूजा देखो, मन में कुड़कुड़ आए, विक्षेपता आए, किसी का कर्म अच्छा लगे बुरा लगे, अपने अंदर वाला ही परेशान हो गया।
अपनी गलत सोच से। तो अगर मैंने अपनी सोच ठीक रखी, अगले पे एहसान नहीं किया। इब्राहिम लिंकन क्या बोलते हैं? मैंने सुअर को कीचड़ से निकाला, सुअर पे एहसान नहीं किया, अपनी शांति करिए, क्योंकि उसकी चीत्कार मैं नहीं सह पा रहा था। आज अगर हम प्यार करते हैं, फॉरगिव एंड फॉरगेट करते हैं, हम अपने अंदर अच्छे विचार रखते हैं, हम सबको एज god करके देखते हैं, तो हम अगलों पे एहसान नहीं कर रहे, अपनी प्रसन्नता, अपनी शांति, अपनी मौज, अपने आप को खुश रख रहे हैं। अब कितनी मूढ़ता हो गई, इंसान को अपने आप को खुश रखना भी नहीं आता, अपनी खुशी भी दूसरों पे आधारित किए बैठा है। किसी को देख के खुश होता है, किसी को देख के कुड़ जाता है, किसी को देख के बड़ा प्रेम आएगा अंदर में, किसी को देख के नफरत आ जाएगी। तो क्या किया तुमने? अपना घाटा किया। ईश्वर ने तो तुम्हें आनंद स्वरूप बनाया है ना। अब तुम अपने ही गलत ख्यालों के कारण अपने आप को अशांत करते हो, अपनी नेगेटिविटी से अपने को उलझाते हो। हो गई परेशानी। अब कहोगे भगवान तूने मेरी परिस्थितियां ऐसी बनाई, तूने मेरे इर्द गिर्द लोग ऐसे बनाए, भगवान तूने मेरे साथ ऐसे किया। भगवान कहता है भाई मैंने तो कुछ नहीं किया, तेरे ही ख्वाब ख्यालों ने दुई का शोर पाया है, तेरे ही ख्याल, तेरे अनुमान ज्ञान, तेरी गलत सोच, शोर तो तेरे मन में इस कारण है, वरना तो शोर कोई है ही नहीं। मैंने तुझे अकेला भेजा, अकेला बुलाया, तूने क्या कर लिया? सारी दुनिया से नाते बना बैठा। सारा दिन तेरे मन में किसी ना किसी का ख्याल चलता ही रहता है, किसी ना किसी के लिए सोच, और किसी को नहीं सोचोगे, अपने शरीर को सोचने बैठ जाओगे। ये बीमार है, ये दुखी है, इसका ये हुआ, इसको मान नहीं मिला, इसको इज्जत नहीं मिली, इसको किसी ने पूछा नहीं, ये कब ठीक होएगा। फिर तुम ही तो फिर दूजे के ख्याल में गए ना, शरीर भी दूजा है, इसके भी ख्याल में चला गया तो रोएगा, इसकी गतमत भी ये जाने, मैं तो आनंद में बैठा हूं। हर समय तुम्हारी चित्त की प्रसन्नता बनी रहनी चाहिए। कुछ भी कारण हो, कोई भी परिस्थिति हो, कैसी भी हालत में हो, देखो मैं आनंद में हूं, मैं अंदर से मौज में हूं।
और ये नहीं कि मौज बाहरी, फिर भीतर की, ये नहीं इंद्रिय सुख को मौज बना लो, बाहर की परिस्थितियों के बैलेंस को मौज बना लो, वो नहीं। ये गलती मत करना। कई बार होता है मस्त हो जाते हैं, अपने को बाहर किसी चीज में इन्वॉल्व कर लिया, फिर हमने कहा हम तो आनंद में, यह आनंद नहीं है। वो आधार हटेगा फिर तेरा आनंद छिन जाएगा। ऐसा नहीं। आनंद माना एक रस, आनंद माना किसी पर आधारित नहीं, आनंद माना जो सेल्फ सेंटर्ड होके मिला। जब मैंने चारों ओर से अपना ध्यान हटा के स्वयं में केंद्रित किया, वहां जो आनंद फील हुआ। ये नहीं बहिर्मुख वृत्ति बनी रहे, ये नहीं सांसारिक वृत्ति बनी रहे। भाई आज मेरे को टीवी में मजा आ रहा है, आज मेरे को सोने में मजा आ रहा है, आज मेरे को खाने में मजा आ रहा है, आज मुझे बाहरी लोगों से इंटरेक्ट करने में मजा आ रहा है। बड़ी तरह के इंसान के बहिर्मुखता है ना, बहुत तरह की है। पर उस सब से हटके जब राजा जनक की तरह पूरी राजाई में अपने को अकेला फील करो और उसमें भी कोई विक्षेप ना पैदा होता हो, वो आनंद, वो आनंद है सच्चा। जब तुम एकांत करके भीतर पा सको, जहां बाहर तुम्हें लगे बाहर से सुख आ रहा है, मजा आ रहा है, एक मिनट अंतर्मुख होके पूछो, क्या ये मेरे स्वरूप का आनंद है? क्या ये मेरी खुद की खुशी है? स्वरूप जन्य, बोध जन्य आनंद होना चाहिए ना, जो तेरे ही निश्चय से उत्पन्न हो, वो आनंद चाहिए। ये बाहर की सुख बुद्धि नहीं रखने की है। आज ये हुआ मुझे सुख आया, आज ये हुआ, फिर तो कल दुख भी आएगा पक्का। आज सुख आ गया, कल दुख आ जाएगा, क्योंकि परिस्थितियां तो अनुकूलता और प्रतिकूलता, परिवर्तन होने ही है, इसमें तो कोई शक नहीं है। पलटेंगे ना, हालत बदली होगी, हालत को आप रोक नहीं पाओगे। It will change. अब जब चेंज होता है और मन में उलझन होती है, देखो ज्ञान में भी कभी-कभी हम निश्चिंत रहते हैं क्योंकि हमारे चारों तरफ ना परिस्थितियां सालिम होती हैं। हम सोचते हैं हाँ बड़ा आनंद है, बड़ी खुशी है, मैं तो 20 साल से सत्संग जाता हूं, फिर अचानक कोई आधार हिल जाता है, अचानक हालत बदल जाती है, उस समय लगता है हम तो शायद कभी ज्ञान सुना ही नहीं क्या हमने। हाँ सच है, नहीं सुना, बहरे कानों से सुना, आना जाना किया, गुरु के वचन पर ध्यान नहीं दिया, निश्चय की जोत नहीं जलाई। गुरु को कहना है सतगुरु जोत से जोत जलाओ, मेरा अंतर तिमिर मिटाओ। गुरु के पास ये अंधकार मिटाने के लिए आना होता है। जन्मों जन्मों का अंधेरा मन में पड़ा है, वो अंधेरा मिटाने आना है। भरत के दृष्टांत सुन लिए, हिरनी के बच्चे में मोह पड़ गया, तेरे मन का मोह किस किस में, खोजबीन क्यों नहीं करी, क्यों नहीं अपने आगे से हटा के देखा, हालतें रख के क्यों नहीं देखा कि कैसी भी हालत में क्या मेरा मन सम रहेगा। हालत तो कुछ भी आ सकती है, अचानक से अचानक आ जाती है, बता के भी नहीं आती, एक मिनट में क्या से क्या हो जाता है। तो क्या तुम्हारा मन तैयार है? हर परिस्थिति में तैयार है? क्या तुम अंदर से जानते हो आया हूं जग में मैं एक अकेला? हर आधार टूटने और छूटने वाला। बोला बन बन के सहारे टूटते हैं, ये रस्म पुरानी है जग की, पर जो टूटे कभी और छूटे ना, वो तेरा सहारा काफी है, तेरा मना। पर तुम बाहर ढूंढते हो, <coughs> गुरु को ढूंढोगे, किसी को ढूंढोगे, तेरा सहारा मना अपने स्वरूप का सहारा, अपना निश्चय। बाहर कुछ होने ना होने में तुम सम है, मिलने ना मिलने में सम है। जो आज प्राप्त है ये चला जाए, क्या तुम सम रहेंगे? जो तुम्हारे पास है अगर कल ये हालत बदल जाती है, क्या फिर भी तुम इतने ही सुखी रहेंगे, इतने ही आनंद में रहेंगे? या तुम रोएंगे, या तुम उलझेंगे, या तुम उलाहना देंगे भगवान को? विचार करो, ये शहर क्या है अजब अनोखा कि राम मुझ में, मैं राम में हूं। राम मुझ में है, मैं राम में हूं। अब जब राम तुझ में, तू राम में, बाकी क्या बचा? कुछ भी नहीं बचा। कोई हालत नहीं बची, कोई परिस्थिति नहीं बची, कोई विचार नहीं बचा, कोई विकार नहीं बचा। एक सत्य, उस सत्य को धारण करो, उस सत्य की निष्ठा करो। गुरु तुम्हें बार बार निष्ठावान होने को कह रहा है। गुरुवान माना निष्ठावान। जहां निष्ठा नहीं है वहां तुम गुरुवान नहीं हो। सब सत्संग में आके कहते हैं हम गुरुवान हो गए, गुरु का ज्ञान नहीं धारण किया, गुरुवान कहां से हो गए? गुरु की निष्ठा नहीं ली अगर तुमने, तुम गुरुवान नहीं हो। गुरुवान माना जो ज्ञान का निश्चय लेके बैठा है गुरु से। सारे गुरु लोग चिन्ह दे देते हैं, चिन्ह से पता चल जाता है भाई ये फलाने गुरु के, कोई कड़ा पहना देते हैं, कोई गले में माला पहना देते हैं। इधर DADA BHAGWAN ने निश्चय दिया है बस। जो निश्चय में हो, हर वक्त शुक्राने मानता हो, पॉजिटिव रहता हो, मुस्कुराता हो, समझ लेना ये ज्ञानवान है, गुरुवान है। और जहां शुक्राना मुस्कुराना नदारद हो, आत्मा का निश्चय नदारद हो, वो गुरुवान नहीं है। संत बिरादरी का नहीं है, हमारी बिरादरी का नहीं है वो। जिसके पास अपने स्वरूप का निश्चय नहीं है वो हमारी बिरादरी का नहीं है। वो ऐसे झूठा आके बैठा है इधर। हमारी बिरादरी का तब है जब उसके पास भी अपना निश्चय है, अपने ओम में स्थित है, अपने ज्ञान में स्थित है। हर वक्त अपनी निष्ठा में रहो, ज्ञान के ऊंचे निश्चय। झूठा भी नहीं दिखावा करने की जरूरत है। कभी-कभी तुम लोग बोलते दूसरे को झूठा तो दिखाएं, हम भी दुखी हैं, क्यों? तुम अपने आनंद में रहो, झूठा भी ड्रामा नहीं करने का है। दूसरों को दिखाएं मुंह बना के हम भी दुखी हैं तुम्हारे साथ, तो फिर हंसाओगे कैसे किसी को? मूर्ख बच्चा रोता है छोटी छोटी बात में, हम थोड़ी रोते हैं उसके साथ, हम हंसते, उसके रोने पे भी हंसी आती है। अर्जुन रो रहा है, कमजोर होके गिर गया नीचे, बैठ गया, गांडीव धनुष गिर गया, और भगवान ने क्या किया था? हंसते हुए से ये वचन कहे। अगर भगवान उसके साथ बैठ जाते, वो गांडीव धनुष गिराता और भगवान अपना चक्र दर्शन गिरा बैठते। वो दम दे के बैठ गया, मैं युद्ध नहीं करूंगा, भगवान भी बैठ जाते। बेचारा अर्जुन इतना दुखी लाचार हालत आ गई इसके पास, क्या भगवान उसको स्टैंड कर पाते थे? नहीं ना। भगवान ने हंसते हुए से वचन कहे। हंसे क्यों? उसकी मूर्ता पे हंसे।
जो जगत बना नहीं उसके लिए शोक करता है, जो तेरे हैं नहीं तो उनको मेरा मान के ममता रख रहा है। तू करने वाला ही नहीं है, मारे राखे एक को आप और तू कहता है मैं इनको नहीं मारूंगा। शरीर सब मिथ्या, क्रैक लगे बर्तन सबकी बनी पड़ी है, काल ने कब इनके ऊपर धावा बोलना है, और तू बड़ा बच रहा है कि मैं इनको नहीं मारूंगा तो ये बच जाएंगे शायद सारे। हंसी आ गई भगवान को, आत्मा सत्य है, ये शरीर तो सब जाने ही वाले हैं। हंसी आ गई उनको। तुम्हारे वाला कोई दुखी होएगा तुम्हें साथ रोना निकल आएगा, बेचारा दुखी, बेचारे को गम, गम उसकी मूर्खता है, बेवकूफी, पागलपन, अज्ञानी है। तुम अज्ञानी के साथ अज्ञानी बनोगे क्या? क्यों बनते? हंसते हुए से वचन कहो, तुम्हारा आनंद नहीं फिटना चाहिए। पर जब ममता होती है, मेरे वाला दुखी तो मैं साथ दुखी, तुम्हें साथ गम लग जाता है। बेटे ने गवाया पैसा जुए में, शराब में, गलत आदतों में, फिर जब निकलेगा उसका दिवाला तुम रोएंगे बैठ के। तुम क्यों रो रहे हैं? हंसते हुए से कहो बेटा अपने कर्मों का फल है, भुगतो, हम क्या करें। प्रबोध भी वो दे सकेगा जिसका अपना बोध जागृत होगा, होश में होगा। नहीं किसको प्रबोध देना भी बात नहीं बन सकती है। देते हैं सारे लोग शब्दों से प्रबोध, पर किसी को बोधवान नहीं कर पाते। देखा तुमने, कभी-कभी किसके घर में डेथ होता है, अभी आजकल तो कम हो गया फैशन, हम लोगों ने वो समय देखा जब बड़ा रोना पीटना शोर बहुत हुआ करते थे। आने वाले लोग सारे रो के पीट के फिर कहते थे अच्छा जो भगवान की मर्जी। कभी किसी को बोध हुआ? नहीं हुआ ना। फिर नेक्स्ट आता था वो फिर रोना शुरू कर देता था। पर अर्जुन को भगवान ने बोध दिया, अर्जुन को बोध मिला। अर्जुन ने 18वें अध्याय में लास्ट में आके कहा, हे अच्युत पार ब्रह्म, आपके इस आध्यात्मिक ज्ञान से मेरा मोह नष्ट हुआ और अब मैं निश्चय में हूं। जागे हुए से कोई जागेगा, सोए हुए से कोई जागेगा नहीं, ये भी ध्यान रखना। निश्चय की जोत तेरी जल रही है तो जलती हुई मोमबत्ती से बुझी हुई को जलाते हो। दो बुझी मोमबत्ती पास रख दो, जलेगी कोई भी नहीं।
ज्ञानी जला हुआ दीपक, हम नजदीक जाते हैं हमें भी जागृत कर देता है। पर हम कभी-कभी जागृत होते हुए भी किसी के साथ बत्ती बुझा के बैठ जाते हैं। क्यों अपनी बत्ती क्यों बुझाते हो? चार अज्ञानियों को देखेंगे रोते हुए पीटते हुए, हाँ हमको भी रोना आ गया, हमको भी हंसी नहीं आई तुम्हें उनकी मूर्ता पे आया। तुम कृष्ण consciousness में अगर तुम खड़े रहते, अर्जुन जैसा कोई कमजोर पड़ता था तो तुम कृष्ण की तरह हंसते हुए वचन बोलते, तुमको तो प्रभाव हो गया। यानी तेरी जो बत्ती जलाई थी गुरु ने, तूने अज्ञानियों को देख के चार मूढ़ लोगों के बीच बैठ के अपनी बत्ती बुझा छोड़ी, बैठ गया अंधेरा करके। कहां गया तेरा ज्ञान, कहां गया तेरा बोध, कहां गई तेरी जागृति? गुरु ने जो होश जगाया कहां गया वो? बरकरार रखने का है ना, कायम रखने का है। मिथ्या को मिथ्या देखने का है, खेल को खेल देखने का है। सारा मिट्टी का व्यापार चल रहा है, देखा है? मिट्टी का व्यापार है सारा। मिट्टी से मिट्टी पैदा होती है, मिट्टी से मिट्टी पल रही है, मिट्टी में मिट्टी मिल रही है। क्या हो रहा है? मिट्टी का व्यापार सारा। पता नहीं कितना सच मान के बैठे हैं इसको। मूर्ता देखो अपनी, शरीरों को सच मानना बेवकूफी, शरीरों को अमर रखना बेवकूफी। शरीर ना जाए, जाना होगा जब जाएगा जिसका जाना है, उसमें क्या है? तुम सोच रहे हो इसको बचाऊं इसको बचाऊं, तुम अपना शरीर बचा के दिखाओ पहले। जाना होगा तो तेरा शरीर भी जाएगा, रोक पाओगे क्या? फिर शरीरों में अमरता की भावना मूर्ता नहीं है। या ये तेरे को छोड़ जाएंगे या तू इनको छोड़ जाएगा। कब से बता दिया गीता में, गीता भी अंधी आंख से पढ़ते। या तू इनको छोड़ जाएगा या ये तेरे को छोड़ जाएंगे, होना तो यही। पर ये तेरी ममत्व बुद्धि तेरी मूर्खता है। मेरा मेरा क्या मेरा, अपनी सगी नहीं दे, तुमको पता नहीं मेरा सगा भाई मर गया, मेरा सगी बहन चली गई, मेरा सगा बाप चला गया। सगा तो शरीर नहीं, पता नहीं तुम कहाँ सगे सगे करते रहते हो। मेरा सगा भाई है, मैं इसको जानता हूं बचपन से, ये इसका ना स्वभाव ऐसा नहीं है। उस दिन एक ने बोला आके, हमने उसको कहा सगा तो तेरा शरीर भी नहीं, सगे भाई की बात कर रहा है मेरे से, सगा तो तेरा शरीर ही नहीं है, अपनी सगी नहीं दे। कितना पाला पोसा, <laughs> इसको प्यार किया, ये धोखेबाज जब बीमार होना हो जाता है, जब मरना है मर जाता है, बनता है क्या तुम्हारा ये? फिर दूसरों को सगा बनाए फिरते हो, ये मेरा सगा वो मैं, पहले दे तो सगी बना के दिखा, है बनती है ये तुम्हारी, बताओ शरीर सगा बनता है तुम्हारा? फिर यही नहीं बन रहा तेरा, तो पता नहीं कहां कहां किस किस को सगा बनाने में लगा हुआ है। कोई सगा नहीं है, ये सत्संगी भी सगे नहीं है। जब तक इनको तुमसे सुख मिलेगा तुम्हें प्यार करेंगे, नहीं मिलेगा भाग जाएंगे, गाली भी दे सकते हैं। अब हमारे अनुसार नहीं चलोगे तो फिर निंदा भी करेंगे, कोई बड़ी बात है क्या? तेरा अपना निश्चय तुझे आनंद में रखेगा। पाठ साहब तेरे अंदर चलता रहे सारा दिन, गुरुद्वारे का चाहे शांत भी हो जाए, वो रात को सुला दे नानक जी को, सुबह जगाएं चार बजे प्रकाश करें, पर तेरा अंधकार नहीं होना चाहिए, तू प्रकाश में ही रह। मूर्ख लोग सोचते हैं अब सुबह को प्रकाश करेंगे ग्रंथ साहब का। अरे ग्रंथ साहब प्रकाशित ही है, प्रकाशित ना होता तो पूजनीय ना होता। वो प्रकाशित तुम अपनी बुद्धि करते हो, एक वचन निकाल के अपनी बुद्धि में प्रकाश करते हो कि सारा दिन फिर हम इस संकल्प पर चलेंगे, पर वो भी रिवाज बना दिया। असल बात तो ये है, वो तो प्रका-, स-, सतपुरुषों की वाणी युगों युग प्रकाशित है, एक युग में प्रकाशित है। महापुरुषों की वाणी युग युग प्रकाशित है, वहां अंधकार हो ही नहीं सकता, सत्य की वाणी है, तभी तो प्रकाश कर देती है। जन्मों से अंधेरे में भटकते जीव को प्रकाश मिल जाता है वाणी द्वारा। इतनी प्रकाशित वाणी है, इसको प्रकाशित नहीं करना होता, खुद प्रकाशित होना होता है, खुद जागना होता है, खुद अंधेरे चीरने होते हैं। स-, तुम बोलेगा असी चीर के नदियां आवांगे, अपना पीर मनावांगे। कौन सी नदियां चीरोगे? बाहर पानी भर जाएगा, अब तो पुल बन गए हैं, अब तो समय ही ना रहा वो चीर के नदियां आने। ये जो दुख सुख की परिस्थितियों की द्वंदी जोड़ों की नदियां हैं, ये चीर के आओ और अपने भगवान से मिलके एक रहो। असी चीर के नदियां आवांगे, अपना पीर मनावांगे। पीर कब राजी होगा? जब तुम्हें हर हालत में सम देखेगा। तुम जगत भी मनाओगे, पीर भी मनाओगे, खिचड़ी बना के बैठे।
निश्चय में रहो, मैं कुछ भी नहीं तब सब कुछ हूं। ये सब लेबल हटाओ जीव भाव के, तब तुम ब्रह्म स्वरूप है, तब प्रकाशित है। और जितने लेबल चिपका लोगे, अंधेरा, शीशी होती है ना कांच की, पहले वो लगा देते थे लेबल, अब तो पता नहीं लोग रखते हैं कि नहीं। हम लोग छोटे थे तब ऐसे ही वो स्लिपें लगा देते थे उसके ऊपर, इसमें ये पड़ा है, इसमें ये पड़ा है, सब बर्नियों पे। फिर एक लेबल लगाया, फिर दूसरा लगाया, फिर चौथा लगा, पता लगे सामान ही नहीं दिखता था अंदर का। फिर एक दिन बैठ के उनको सबको पानी में धोते थे, गर्म पानी से, सारी बर्नियों के ये उतारो लेबल तो पता चलेगा अंदर का सामान। करते थे ना, याद होगा। ये तुम भी जब लेबल लगाए बैठे हो तो अपना स्वरूप नहीं देखने में आ रहा है। लैंप होते थे, लैंप की चिमनी काली हो जाती थी, लाइट ही नहीं पूरी बाहर आती थी। फिर चिमनी मांजते थे बैठ के दिन में, तो शाम को जब लैंप जलाते थे इतना प्रकाश होता था, सुबह को पेपर होता था ना, रात को पढ़ लेते थे लैंप में, इतना अच्छी रोशनी हो जाती थी उसकी चिमनी साफ करने के बाद। तो ये जो अंधेरा, कालख, नाम रूप की, देह अध्यास की, उपाधि की, ये तेरे स्वरूप का प्रकाश पूरा फैलने नहीं देती है। इसको संभालना पड़ेगा, साफ करो इसको। बोला मन अपने दी करो सफाई, फिर देवेगा प्रीतम दिखाई। कहां? दुनिया में दिखेगा प्रीतम। स्वयं में प्रीतम देखने के लिए मन की सफाई करो। नाम रूप रिश्ते उपाधियां क्लीन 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 सब साफ करो। जब ये सब साफ होएगा तो अपना स्वरूप ज्यों का त्यों अनुभव में आएगा। और निज स्वरूप अनुभव में आए, यही मंजिल है। अपने निश्चय में रहो, यही मंजिल है। दुनिया बनाएगी, तुम ना स्वीकार करो अंदर से। देखा जो फोर्थ क्लास एम्प्लॉइज भी होते हैं, लोग उनको फोर्थ क्लास कहते हैं, इस कैटेगरी का, पर उनके पास भी अपनी खुददारी होती है। तुम्हारे पास अपनी खुदाई होनी चाहिए। दुनिया भले माँ बनाए, बाप बनाए, फलाना बनाए, फलानी बनाए, देखें जिस आंख से, तुम अपनी खुदाई में रहो। जैसे वो अपनी खुददारी में रहते हैं ना, फोर्थ क्लास एम्प्लॉय भी, तुम अपनी खुदाई में रहो, खुददारी में रहो अपने, तुम अपने निश्चय में रहो। बोलने दो जो जो बोल रहा है। मम्मी बुलवाने से फर्क नहीं पड़ता, पापा बुलवाने से फर्क नहीं पड़ता, पर जो अंदर ये जो इफेक्ट्स है ना, वो नहीं आने चाहिए। बुलाएंगे तो सब उसी से ही। स्वीकार ना होने का मतलब है नो रिएक्शंस एट ऑल।
निश्चय की जोत जलाओ अपनी। इधर एक ही काम है बस, आओ गुरु से जागने के लिए। असां जो अहिड़ो आहे भगवान, ठे पे ठाए आप समान। हमारा ऐसा भगवान है जो हमें आप समान बनाता है, थोड़ा भी कम नहीं। तुम खुश रहेगा, थोड़ा बन के, जीव बन के, थोड़ा थोड़ा सुखी हूं, थोड़ा थोड़ा आनंद। गुरु को राजी नहीं है, गुरु को पड़ता नहीं खाता ये अधूरा सौदा, पूरा सौदा करो। तुम भी गुनगुनाते हुए आओ, मैं आप ब्रह्मानंद मैनू वेद गामदा, तभी गुरु को खुशी होएगी। गुरु को दुख नहीं लगेगा, भाई अपनी महिमा क्यों गाता है, अपने स्वरूप की महिमा क्यों गाता है। गुरु को पान प्रसन्नता होएगी। और गुरु की महिमा गाओगे तो गुरु को खुशी नहीं होएगी, वो समझेगा ये सुधरा नहीं, मेरा वचन माना नहीं, बाहर भगवान देखता है भीतर नहीं देखता है, तो गुरु को वो उल्टा अच्छा नहीं लगेगा। पर जब तुम आओगे निश्चय अर्जुन की तरह सुनाओगे। अर्जुन ने लास्ट में बोला है अच्युत। विचार करने जैसी बात है, पूरी गीता में उसने भगवान को अच्युत नाम नहीं दिया, लास्ट में बोला हे अच्युत। क्यों बोला? महाबाहो बोला, मधुसूदन, क्या क्या बोला। हे अच्युत, अच्युत माना जो चलायमान नहीं होता है, स्थिर स्वरूप। जब अपनी निष्ठा हुई तब कहता है हे अच्युत, हे पार ब्रह्म, तुम्हारे इस आध्यात्मिक ज्ञान से मैं निष्ठा में हूं। जब अपना हिलना बंद हुआ ना मन, तब अच्युत। जब तक उसका अपना मन चलाए माने भगवान को अच्युत शब्द नहीं कह पाया। संबोधन अच्युत, पहले सब बोला मधु राक्षस को मारने वाला, ये वो, बड़े संबोधन, केशव, बड़े अच्छे अच्छे संबोधन दिए, पर अच्युत नहीं बोला। जब अपना मन चलाए माने भगवान को कैसे कहता है अच्युत। जब अपना मन स्थिर हुआ ज्ञान से, तब हाथ जोड़ता है हे अच्युत। विराट रूप देखने के बाद भी नहीं बोला हे अच्युत। अठारहवें अध्याय में जब अपना निश्चय हुआ तब कहता है हे अच्युत। क्यों? अब मेरा मन स्थिर है तो समझ गया ये मेरे भगवान भी अविचल, ये भी चलायमान नहीं होते हैं अपने स्वरूप से, तभी तो मुझे स्थिर किया है। पहले स्थिर प्रज्ञा के लक्षण भी पूछ लिए जाए, लेकिन लास्ट में आके हे अच्युत, अब बहुत प्यारा शब्द है, जो चलायमान नहीं होता है, जो तीन ही कालों में अपने स्वरूप में ज्यों का त्यों स्थिर रहता है।
कौन है वो? वो आत्मा है। अमर आत्मा सच्चिदानंद मैं हूं। ठीक है?